जीवन में यह एक आदत को अपनाओ और हर समय उत्सा उर्जा महसुस करो इसके बारे में आज बात्चीत करने वाला हूँ मेरा नाम है डॉक्टर दीपक केड़ेकर में मनोविकार सेख्ष्रोग सम्मोहन तथा व्यसन मुक्तित अद्न्य हूँ महाराष्ट्य में पुछे 37 साल से मुंबई पुण अकुला यहां प्रैक्टिस करता हूँ अब देखा हूंगा कि लाफ्टर कलब रहता है उसमें काफी सारे लोग सुबह सुबह इकट्टा होते हैं और कुछ कारण नहीं तबी वह बहुत हसते हैं उसके बीचे साइन्टिफिक कारण है उसके बीचे साइन बीचे से मुख की मशल्स तो यह पूरी मुसल्स और आपका जो इंटर्नल स्टेट है वो स्टेट इसका जो कनेक्शन इसमें आपको समझ में आएंगा यह पूरी मशल्स आपकी स्टिमूलेट करती है परास्यमपदेटिक नर्वस सिस्टेप पी औने ँस गोलते हैं उसको प आपको घबराट बेचेनी नर्वसनेश डिपरेशन गाइफ हो जाएगा तो आपने हसने की आदेड डालना है जितने बार आप दिन बर में हस सकते हैं कुछ भी छोटा मोटा काराने तो मस्त जोर से हसना तो उससे आप बहुत दिन बर खुशी वाले रहेंगे उर्जा मान रहेंगे आपने देखा होंगा काफी लोग जो है अच्छेचे स्पीकर से वो थोड़े ऐसा कुछ बोलते हैं एक अदा जोग मारते हैं और खुद ही बहुत बढ़ी जोर से हसते हैं हमको लगता है कभी कभी और वे चूटा कारण है क्यों हस रहें उन्ने आदग बना लिया है कि चोटा कारण भी रहती मख़ल रहते हैं पहल मस्त हसना है और जिनवर में जितने बार हसा कि उतने बार हसना है उसमें बहुत ज्यादा उर्जा मिलती है और उसके बीचे साइन्टिपिक रिजन है क्योंकि हसना परासिंपेजनर सिस्टिम को बढ़ाता है रिलाक्स करता है उसको स्टिमुलेट करता है से आपको डिप्रेशन एंग्जाइटी बेचेनी यह निकल जाके उरुजा लगेंगे तो आज से चालू करो जितने बार सकते हैं लाफ्टर क्लब ज्याइन करो मैं उसको कोई मेंबर नहीं हूं ना अकुला में लाफ्टर क्लब है ना उसका में करने की एक्जरसाइज करो और दिन बर में जितने बार हस सकते हैं और वह एप्रोप्रेट होना चेम अगर एप्रोप्रोप्रेट नहीं रहेंगा तो प्राब्लम हो जाएगा तो वह हसना चालू करो वीडियो आपको अच्छा लगा तो लोगो शेर करो थैंक्यू भेरे मच कर दो